हेलो एवरीवन, welcome. आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं गे मैरिज, जिसको हम Same-Sex Marriage के नाम से भी जानते हैं, कि गे मैरिज को लेकर इंडिया में क्या लॉज है। टॉपिक पर बढ़ने से पहले हमको दो टर्म समझनी पड़ेगी। पहला है same sex marriage. Same sex marriage का सिंपल सा मीनिंग होता है कि दो सेम जेंडर अगर शादी करते हैं तो उसको Same-Sex Marriage कहते हैं। वो कुछ भी हो सकता है, चाहे आदमी एक आदमी से शादी करे या फिर एक औरत एक औरत से शादी करे। अभी का अगर हम ग्लोबल स्टेटस देखें तो आउट ऑफ 190 प्लस कंट्रीज़ बस 36 कंट्रीज़ में ही इनको लीगल रिकग्निशन मिला हुआ है। लीगल रिकग्निशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है, क्योंकि अगर लीगल रिकग्निशन इनको मिलता है तो इसके साथ-साथ इनको बहुत सारे rights मिलते हैं। और एक जो दूसरी टर्म जो हमें समझनी ज़रूरी है वो है L G B T Q plus. इसका मतलब होता है लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर और क्वेर। इन पांचों के अलावा ये प्लस साइन का मतलब है कि ये एग्जॉस्टिव नहीं है, और भी आइडेंटिटीज़ इसमें इंक्लूड होती है और ये इनका यूनियन है। अब हम देखते हैं इंडिया में इसके रिगार्डिंग क्या स्टेटस है। तो लास्ट ईयर ही सुप्रीम कोर्ट की एक सिग्निफिकेंट रूलिंग आई जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने थ्री रेशो टू मतलब तीन जजेस ने कहा कि Same-Sex Marriage को अलाउ नहीं करना चाहिए और दो जजेस ने कहा, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी थे हमारे, कि Same-Sex Marriage अलाउ करनी चाहिए। मेजॉरिटी में ये था कि अलाउ नहीं करनी चाहिए। इस वजह से रूलिंग यही आई कि जो सेम सेक्स कपल्स हैं वो एक दूसरे से शादी नहीं कर सकते। इसमें हमने देखा गया है जो गवर्नमेंट है जो कि काफ़ी राइट विंग है और साथ ही साथ जो सारे रिलीजियस लीडर्स हैं, चाहे हिंदू के या फिर मुस्लिम्स के, उन्होंने इसको बहुत ही स्ट्रोंगली अपोज करा है और कहा है कि ये सोशल लीगल इशू है मैरिज, और ये सोसाइटी को कंसल्ट करने के बाद ही इस पे कोई निर्णय लिया जाना चाहिए। उन्होंने ये तक कहा कि अगर ऐसा होता है तो एक सोसाइटल केओस मच जाएगा, पूरी सोसाइटी में दिक्कत होगी। अब देखिए, इंडिया में जब भी शादी होती है तो वो उनके रिलीजन के पर्सनल लॉज के थ्रू होती है। जैसे अगर कोई हिंदू है तो उनका हिंदू मैरिज एक्ट अलग है, कोई मुस्लिम है तो उनका मुस्लिम मैरिज एक्ट अलग है। और ऐसे ही एक तीसरा एक्ट भी है स्पेशल मैरिज एक्ट, जो कि इंटरफेथ मैरिज या फिर कोई बाहर का कंट्री का एक सिटीज़न है, अगर उनसे शादी करनी है, ऐसी सिचुएशन में ये स्पेशल मैरिज एक्ट काम आता है। तो जो फाइव जजेस की बेंच थी जो केस देख रही थी, उन्होंने इनिशियली सोचा कि वो जो रिलीजियस पर्सनल लॉज है उनको तो छेड़ेंगे नहीं, वो ऐसे ही रहने देंगे, लेकिन वो सेम सेक्स कपल्स के लिए स्पेशल मैरिज एक्ट में अगर कोई प्रोविज़न दे सकते हैं और उनको मैरिज लीगलाइज कर सकते हैं तो वहाँ पे वो लीगलाइज कर देंगे। लेकिन जैसे जैसे केस आगे बढ़ा तो उनको पता चला कि ये मैटर बहुत कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि मैरिज के साथ साथ डिवोर्स, अडॉप्शन, सक्सेशन, मेंटेनेंस जैसे न्यूमरस लॉज, बहुत सारे लॉज अटैच होते हैं। जैसे कि बहुत बड़ा एक इशू है इसमें अडॉप्शन का। अभी अगर कोई अपोजिट जेंडर कपल है वो आराम से मेल भी और फीमेल भी अडॉप्ट कर सकता है, लेकिन एक अकेला मेल एक फीमेल चाइल्ड को अडॉप्ट नहीं कर सकता, क्योंकि फिर उस फीमेल चाइल्ड की सिक्योरिटीज़ पे इश्यूज अराइज होते हैं। ऐसे ही अगर दो सेम सेक्स कपल, मान लो लड़का और लड़का शादी कर लेते हैं और फिर वो अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो इसमें बड़ी दिक्कत होगी कि वो एक फ़ीमेल चाइल्ड को अडॉप्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ऐसे ही मेंटेनेंस, जैसे कि एक हस्बैंड का कर्तव्य होता है कि वो अपनी वाइफ को मेंटेन करे, तो अगर सेम सेक्स मैरिज होगी, उसमें दोनों मेल है या फिर दोनों फीमेल है, तो उसमें कौन किसको मेंटेन करेगा, इसका भी प्रॉब्लम अराइज होगी। ये सब कॉम्प्लेक्सिटी देखते हुए कोर्ट ने फिर इन इश्यूज़ को नोटिस करा। ऑल्दो कोर्ट ने रूल करा कि लॉज बनाना पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है और कोर्ट इसमें दखल अंदाजी नहीं करेगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कुछ राइट्स को रिकग्नाइज करा गे कपल्स के, जैसे कि इस जजमेंट के बाद इंडियन सब सेम सेक्स रिलेशनशिप्स में रह सकते हैं, हालांकि शादी नहीं कर सकते, और उनको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन भी मिलेगी। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि इंडिया में गे कपल्स के क्या राइट्स हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना। Thank you. अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe करें।